इसे बनाते समय कुछ बातों का ध्यान देना है, पूरे विंटर भर आप लोग इंजॉय करेंगे। sardiyon में आपका फेस काला पड़ जाता है, बहुत सारा दाग धब्बा झाइयाँ ब्राउन स्पॉट दिखने लगा है फेस पे, तो रोज़ रात को इसे लगाया करिए, चाहे आपका एज जो भी है, रिजल्ट आपको अमेजिंग मिलेगा। विंटर में हमारे स्किन के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। इसे आप सीरम भी बोल सकते हैं, night cream भी, दोनों तरह से फेस पे काम करेगा। इसको लगाने के बाद आपको कोई मॉइस्चराइज़र भी फेस पे लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस क्रीम को बनाने के लिए आपको ले लेना है एक नींबू। तो जो मैं यहाँ पे नींबू ले रही हूँ ये हरा है, अगर आपके पास पीला वाला नींबू है तो आप वो भी ले सकते हैं। बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है, आपको बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा सीरम बनाने का, क्रीम बनाने का, लेकिन इस तरीके से अभी तक किसी ने नहीं बताया होगा। मैं लिख कर आप लोग को दे रही हूँ। एक बार इस तरीके से आप लोग बनाकर कुछ टाइम यूज करके देखिए, आप इसके दीवाने हो जाएंगे। इतना अमेजिंग रिजल्ट देता है कि मैं इसका जितना भी तारीफ़ करूं उतना कम है। तो एक नींबू लेकर के इसका छिलका आपको कद्दूकस कर लेना है। नींबू आपको नहीं यूज करना है, उसके छिलके से सीरम को तैयार करना है, ठीक है। तो या तो आप चक्कू की सहायता से उसका छिलका हटा सकते हैं या तो इस तरीके से कद्दूकस कर सकते हैं। ये तरीका मुझे काफ़ी ज़्यादा आसान लगता है। तो सिर्फ एक ही नींबू आपको लेना है। तो आप लोग देख सकते हैं एक चम्मच यहाँ पर नींबू का छिलका निकल गया है। अब इसे किस तरीके से बनाना है, वीडियो को बिल्कुल भी आप स्किप मत करिएगा। अगर विंटर में आपका फेस बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है, काला पड़ जाता है, फेस पे दाग धब्बा दिखने लगा है, ब्राउन स्पॉट आपके फेस पे अचानक से दिख रहा है, तो ये रेमेडी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आप अपने फेस पे रोज़ लगाया करिए रात को, चाहे आपके फेस पे कितना भी पुराना झाइयाँ हो जो कि ठीक नहीं हो रहा है तो वो भी ठीक कर देगा। तो एक चम्मच नींबू का छिलका है, इसमें मैं पाँच से छः टुकड़ा हल्दी का डाल दे रही हूँ। अगर आपके पास वाइट टर्मरिक है तो आप आधा चम्मच ले सकते हैं, लेकिन अभी मेरे पास वो ख़त्म हो गया है तो मैं यहाँ पे गांठ वाला हल्दी ले रही हूँ, जिसका कि छोटा टुकड़ा कर ली हूँ, पाँच छः टुकड़ा है। अब लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ तीन से चार चम्मच coconut oil. आप इस सीरम को ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो इसकी क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ एक हफ्ता के लिए बना रही हूँ। मैं तीन चार बार इसे बनाकर अपने फेस पे लगा चुकी हूँ, मुझे तो अमेजिंग रिजल्ट मिला है, तब आप लोग के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। इसी तरीके से आपको भी इस सीरम को तैयार करना है। इसे आप क्रीम भी बोल सकते हैं, सीरम भी बोल सकते हैं, आपके फेस पे हर तरह से काम करेगा। कोई भी रेमेडी मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ तो बिल्कुल यूनिक होता है। तो बस इतना ही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिएगा ताकि बहुत सारे लोगों के हेल्प हो सके।
विंटर में बहुत सारे लोगों के फेस पूरी तरह से खराब हो जाता है, काला पड़ जाता है, स्किन हमेशा ड्राई दिखता है, फेस से पपड़ी निकलना शुरू हो जाता है, मतलब अनेकों समस्या देखने को मिलता है। इसे बनाने के लिए मैं किचन में आ गई हूँ, गैस को जला ली हूँ, ऊपर से मैं तवा रख दी हूँ। इसी तरीके से आपको भी बनाना है। इसे आपको डायरेक्ट गैस पे नहीं रखना है, मतलब गैस पे इसे आपको ऐसे नहीं रखना है, नीचे कोई सपोर्ट रख दीजिए, जैसे कि कढ़ाई हुआ या तो तवा हुआ, मतलब आपको डायरेक्ट गैस पे इसे नहीं पकाना है, ठीक है। इसे आपको घड़ी का टाइम देखकर सिर्फ दो मिनट के लिए पकाना है। जब तवा गर्म होगा तो ये अपने आप पकने लगेगा। आप लोग देख सकते हैं कि इसमें उबाल आ गया है। तो सिर्फ घड़ी का टाइम देखकर दो मिनट के लिए आपको पकाना है। अब आप लोग डरिए मत कि हल्दी मैं इतना ज़्यादा यूज की हूँ तो स्किन पीला हो जाएगा। जी बिल्कुल भी नहीं पीला होगा। जब आप इसे अपने फेस पे लगाएंगे तो आपको नहीं लगेगा कि आप इसमें हल्दी का यूज किए हैं। मतलब इतना अच्छा रिजल्ट देता है कि मैं क्या बताऊं आप लोग से। हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूं कि इस सीरम को आप लोग सर्दी में लगाना शुरू करिए। पूरे विंटर भर आपके फेस का निखार गायब नहीं होगा। इसे बनाते समय आपको कुछ बातों का ध्यान देना है, जैसे कि इसे डायरेक्ट गैस पे नहीं रखना है और चलाते रहना है। चलाते रहेंगे तो ये नीचे से पकड़ेगा नहीं। दो मिनट हो गया है, गैस को मैं बंद कर दी हूँ, लेकिन तवा थोड़ा गर्म है तो आप लोग देख सकते हैं कि इसमें उबाल बना है। नींबू में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो कि फेस को पूरी तरह से ब्लीच करता है, दाग धब्बे को, झाइयाँ को लाइट करता है, हमारे स्किन को फेयर करता है। तो नींबू का छिलका मैं यहाँ पे यूज की हूँ, जो कि विटामिन सी सीरम बन के तैयार होगा। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं कि दो मिनट पकाने के बाद इसे मैं गैस पर से उतार ली हूँ। अब इसे मैं छोड़ दूंगी ठंडा होने के लिए, ताकि ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए। इसमें अब क्या आपको मिक्स करना है, कैसे बनाना है, वीडियो पर बने रहिए, स्किप मत करिएगा आप लोग। पाँच छः मिनट छोड़ने के बाद ये पूरी तरह से ठंडा हो गया है और इसका कलर भी आप लोग देख सकते हैं। जब आप इसे अपने फेस पे लगाना शुरू करेंगे तो आपके फेस पे गोल्डन निखार आएगा, जो कि आप लोग जाकर पार्लर में जो फेशियल कराते हैं इतना महंगा, वो निखार आप घर पे ला सकते हैं बिना एक पैसा खर्च किए हुए। जब आप इसे रोज रात को लगाना शुरू करेंगे, रिजल्ट आप लोग को जो मिलेगा, आप मार्केट का क्रीम सीरम सब भूल जाएंगे। तो इसे अब आपको छान लेना है, या तो छन्नी के सहायता से भी छान सकते हैं, या तो इस तरीके से कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लीजिए और उसमें डालकर इसे अच्छे से दबाकर छान लीजिए। आप लोग देख सकते हैं कि प्योर विटामिन सी ऑयल निकल करके आया है। अब इसमें कुछ मिलाना बाकी है, तो आप लोग इसका कलर भी देख सकते हैं। मैं इस सीरम का जितना भी तारीफ़ करूं उतना कम है फ्रेंड। आप लोग से हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूं कि प्लीज़ मेरे कहने पे सिर्फ एक हफ्ता बनाकर आप लोग ट्राई करिए। ज़्यादा बनाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा बनाइए, रिजल्ट जब आपको मिलेगा तब आप फिर से ज़्यादा बनाइएगा और अपने फेस पे लगाइएगा। अपने फ्रेंड और फैमिली में भी इसे शेयर करिएगा इस सीरम को बना करके।
जिनको भी आप इसे बनाकर देंगी वो लोग आपका तारीफ करते हुए नहीं थकेंगे। इसमें मैं ऐड की हूँ एक चम्मच एलोवेरा जेल। यहाँ पर आपको फ्रेश एलोवेरा नहीं लेना है, मार्केट वाला। इसे आपको फ्रिज में नहीं रखना है, क्योंकि जो आप इसमें नींबू का यूज किए हैं उसे आप पका दिए हैं तो ये ख़राब नहीं होगा। इसे आप बाहर भी रख सकते हैं, फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी आपके पास क्रीम का डिब्बी हो, जैसे कि कोई खाली कंटेनर हो, कांच का हो तो और अच्छा है, उसमें आप भर के इसे रख लीजिए और सुबह शाम आप अपने फेस पे लगाया करिए। कोई क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई सीरम लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे पूरे शरीर पे लगा सकते हैं, हाथ पैर फेस कहीं भी लगाइए, आपको रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। तो एक चम्मच एलोवेरा डालने के बाद इसे मैं अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। इसका कलर आप लोग देख सकते हैं कि ये बिल्कुल क्रीम की तरह तैयार हो गया है।
जो
मार्केट से इतना महंगा महंगा सीरम क्रीम आप लोग लाते हैं, इसके आगे वो भी फेल है। एक पैसा भी आपका खर्च नहीं होगा, इसे आप घर पे आसानी से बना सकते हैं।
तो
इसे मैं अपने हाथ पे लगा करके आप लोग को दिखा रही हूँ। जब आप इसे अपने फेस पे लगाएंगे तो फर्स्ट अप्लाई में ही इतना अच्छा निखार आएगा, आपका फेस इतना ग्लो करेगा। आप लोग खुद देख सकते हैं कि एक बार लगाने में मेरा हाथ कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है। तो हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ फ्रेंड, इस सीरम को आप बिल्कुल भी मिस ना करें, पूरे विंटर भर लगाना शुरू कर दीजिए। रिजल्ट आप लोग देख सकते हैं, जिस हाथ में मैं लगाई हूँ उसका ग्लो देख सकते हैं और इस हाथ पे मतलब कि अमेजिंग रिजल्ट देता है। तो आज ही इस सीरम को आप बना लीजिए और पूरे विंटर भर आप अपने फेस पे लगाना शुरू कर दीजिए। वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो, सीरम बनाने का तरीका पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आप लोग को किस टॉपिक पर वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि आप लोग के फेवरेट टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं। विंटर में आपके स्किन पे क्या प्रॉब्लम है, जैसे कि स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है, दाग धब्बा दिख रहा है या कि आपका फेस काला पड़ जाता है, आप लोग ज़रूर बताइए ताकि आप लोग के लिए मैं अच्छी अच्छी वीडियो शेयर करूं विंटर में। तो मैं आप लोग से मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।